कक्षाचे विशाई हिंदी निबंद लेकर में सतिस्पंदित आप सभी विद्यार्थियों के समक्ष इस विडियों में उपस्तित हुआ हूँ विद्यार्थियों आज का निबंद रहेगा नदी तट नदी का किनारा सभी विद्यार्थियों को यह निबंद हिंदी की निबंद की नॉट्बुक में लिखना होगा और जब स्कूल खुल जाए उस समय दिखाना होगा विद्यार्थियों जैसे कि आज का निबंद का विशाई है नदी तट नदी का किनारा नदी का किनारा हमेशा छोटे बच्चों से लेकर बड़ों को आकरशित करता रहा है और खास करके बारिश के मौसम में नदी का सुंदरिय अध्भुत अलोग की खो जाता है नदी तट के करीब से आप बुजर रहे हो तो आपको ऐसे इच्छा हो जाएगी कि कुछ समय यहां रुप जाए और नदी के सुंदरिय का आनन्द ले तो आईए निबंद देखते हैं मैं इस वीडियो में निबंद के संपूरा चर्चा करूँगा और बाद में विद्ध्यार रिफाईयो आपको निबंद लिखने के लिए निबंद भेज दिया जाएगा वर्षप में एक फोटो कोपी आपको भेज दूँगा आपको निबं लिखना होगा और अच्छी तरह से तियार करना होगा आईए आरंब करते हैं आज का महत अकुण निबंद नदी तट अर्थात नदी का किनारा सबसे पहले प्रश्टावना अर्था शुरुआ देखेंगे नदी तटका कुद्रती सौंदर ये अजबूत होता है होता है ना बहुत ही सुंदर कि आप नदी के पास से गुजर रहे हो और नदी को देखकर आपको आकर्षन पेदा नहों ऐसा हो नहीं सकता बहुत ही सुंदर खास करके बारिश के मौसम में तो भारत की कोई ऐसी नदी नहीं होगी जिसमें पानी न आ जाए पानी का बहाओ नदी के किनारे के पेड़ है ना आकर्षित करते हैं ना तो सुरुआत अर्थार प्रश्टावना जो छोटी और अच्छी होनी चाहिए करती सुंदर या अजबूत होता है नदी का किनारा अर्थात नदी तट छोटे बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सभी को नदी तट पर आकर बहुत खुशी मिलती है तो बस इतना एक आपको व्योश्टी छोटा सा पेड़िग्राफ लिखना होगा जो आपकी जाएगी विद्याठियों और सब्द का उप्यक भी आप कर सकते हैं लेकिन अभी आप शिक स्टांडर में पढ़ रहे हो चोटे हो आने वाले समय में आपको स्वयम निभन लिखने होगे अच्छी तरह से उसकी समिक्सा आपको स्वयम प्रस्टुत करनी होगी तो आमने प् बट आकरसित करता है तो हम नदी का संदर्य देख लें नदी तटपर पेड़ पौदे फूल हरियाली रेट पानी नजाने कितनी खुशियों का खजाना देखने को मिलता है मिलता है ना एक चीट नहीं मिलती नदी तटपर अनेक वस्टों देखने को मिलेगी अनेक प्रकार का सुंदर्य देखने को मिलेगा और वहीं सुंदर्य आपको आकरसित करता है नदी तडपर पेड़ पोदे देखने को मिलेंगे बहुत सारे पेड़ होंगे अलग-अलग वनस्पतिया खिली हुई होगी पोदों के रुप में हरियाली चोटरब फेली हुई होगी नदी को बहुत मजाती है नदी की रेत में खेलते हैं गिली गिली रेत होती है पानी नदी में नदी तडपर पानी भी देखा जाता है बेहता हुआ पानी देखा जाता है एकदम स्वच्छ पानी होता है नजाने कितनी खुशियों का खजाना हमें नदी तडपर देखने को मिलता चोटे बच्चे तो नदी टट पर आकर बहुत ही खुश हो जाते हैं आपकी तरह चोटे बच्चे जो होते हैं नदी टट पर आकर बहुत खुश हो जाते हैं लेकिन अकेले कभी नदी टट पर नहीं जाना चाहिए क्योंकि खास करके बारिस के मौसम में तो नदी के पानी का वहाव बहुत तेज होता है और गलती से अकेले नदी में गए और नदी में नहाने की कोशिस की तो दुर्षभाग्य भी साथ में आ सकता है इसलिए परिवार के साथ गए और खास करके तो अधिक मात्रा में पानी हो तो नदी टटपर नहीं जाना चाहिए और बचके रहना च सौंदर्य को कम नहीं आँख सकते वह बहुत अधिक मात्रा में है चोटे बच्चे नदी में आकर बहुत खुस हो जाते हैं बरसात के मौसम में नदी के सौंदर्य की परिभाशा ही बजल जाती है वहाँ अनुपम सुंदर्य दारण कर लेता है नदी के सुंदर्य में चार चांद लग जाते हैं नदी के सुंदर्य में चार चांद लग जाते हैं लोग नदी के बढ़ते जलस्तर को देखने के लिए दूर दूर से नदी तटपर आते हैं और अश्चर कानुफो करते हैं लोग गाउं गाउं सहर सहर बात करते हैं कि आट्टो अपने सहर के पास से बहरा ही नदी में बहुत पानी आया है बारा मैनों में यह नजारा कभी कभी देखा जाता है चलो अपने नदी देखने के लिए जाते हैं लोग घर से निकल जाते हैं नदी को देखने के लिए वो नदी का बढ़ा हुआ जलस्तर देखकर बहुत खुस हो जाते हैं आश्चरे कानुखो करते हैं कि हरे हाथ तो हमारी नदी में कितना पानी आया देखो न दोनों किनारों में पानी ही पानी दोनों किनारों से भरके बेह रही है बहुती सुंदर लग रही है तो यह नदी के सुंदरे की बात की दूसरे पेरग्राप में नदी का सुंदरे का वणन करना होगा अब तीसा पेरग्राप लिखते हैं और उसकी चर्चा करते हैं बाद में आपको यह लिखना होगा महत्व और इतिहास नदी तटका अनेक महत्व है नदी तटपर हमें अनेक पवराणिक मंदीर भी देखने को मिल जाते हैं तथा अनेक सिद्ध पुरुष तथा संत महत्माओं के आश्रम भी नदी तटपर देखने को मिलते हैं ये एक महत्व पुन बात रहे अनेक नदियों के किनारे अनेक संथ महात्माओं के आश्रम जो हमारे भारत वर्ष की सान बढ़ाते थे एसे बड़े महत्वपुन संथ महात्मा नदीतत पर आश्रम बना कर रहा करते थे और नदीतत के महत्व को बढ़ाया करते थे नदी तटपर स्थित जो खेत होते हैं उनमें फूलों की खेती भी होती है और उन फूलों के कारण नदी तटपर हमें सुगंधी का अनुभव देखने को मिलता है आप नदी तटपर जाएंगे फूलों की माहिक बहुती वातावरण को सुगंधी का अनुभव कराती है नदी तटपर स्थित खेतों में फूलों की सुगंध वातावरण में सुगंधी का संचार करती है जिससे बहुती आनंद का अनुभव होता है अब हम देखेंगे आनन्द उल्लाश वाला पेरिग्राफ कि आनन्द और उल्लाश नदी तट पर किस प्रकार हमें मिलता है बच्चों को मिलता है और बुड़ों को मिलता है नदी तट पर बच्चों को बहुत मजा आती है आती है नदी तट पर मजा अवस्याएगी नदी पर किसी शुब औसर पर आते हैं, तो उनके खुश्यों का वरणन करना बहुत कठीन हो जाता है, बच्चे तो नदी टट पर बहठ कर नदी की गीली रेटी में खेलने लगते हैं, कभी मिट्टी का पहाड बनाते हैं, कभी मिट्टी का सिलिंग बनाते हैं, और इस प्रकार आनन्द व्यक्त करते हैं नदी तट पर बहुत सारे लोग इखटा हो जाते हैं हमें वहां से नदी तट पर खड़े रहकर नदी में नहाते हुए लोग दिखाई देते हैं कुछ लोग तो नदी के पानी में तेरते भी हैं जो तेरा कोटे न, उनको नदी के पानी में तेरने में बड़ी मजा आती है और यह सब द्रश्या हमें नदी तटपर से देखने को मिलते हैं नदी तटपर हमें कभी-कभी मेला लगा हुआ दिखता है नदी तटपर कोई पौराणिक मंदीर हो, वहां मेला लग जाता है बहुत सारे व्यापारी वहां आ जाते हैं हमें बहुत सारे खिलोने भी देखने को मिलते हैं अपने पापा को कहते हैं, मा को कहते हैं कि हमें खिलोने खरीदने हैं गुब्बारे वाला गुब्बारा भीस्टा दिखाई देगा, आप गुब्बारा खरीद लेगे, छोडेंगे, उसमें गेस भरी हुई होगी, और धीरे धीरे आशमान में जाने लगता है, नदी तट से दूर दूर जाते हुए, उस गुब्बारे को हम देखते जाते हैं, सा पहाड़ी के आसपास का नदी का संदर्य तो अजबूत होता है, पहाड में से गिरते हुए चर्णे, जो नदी में आकर के नदी का स्वरूप ले रहे हो, वह सब दर्श्या में नदी तट से देखने को मिलते हैं, आँखे एकदम खुश हो जाती है, हमें अपनी आँखों पर मानव विश्वासी नहीं होटा, कि वहाड कितनी मज़ा अगई, नदी तट पर कभी कभी हमें, आशपास के विश्वतार के पसू पक्सी देखने को मिलते हैं, आशपास के विश्वतार के पशू, गाय, भेंश, भेड, इत्यादी, नदी का पानी पीने के लिए आते हैं, और नदी तत से हम वह द्रश्य देख सकते हैं, यदि नदी तत पर मिला लगा हुआ हो, तो हम नदी तत पर उट की सवारी करते हैं, गोडे की सवारी करते हैं, जो हमें नदी के तत से दूर तक गोडे सवारी करवाते हैं, हम गोडे सवारी का घूर सवारी जिसको कहते हैं, घ नदी तटकी में जो आनद और उल्ला से उसका वणन करना अद्वितिया है, यहाँ वणन संक्सित में ही करना होगा, वनना यह अनिवत बहुत बड़ा हो जाएगा, फिर हम समापन की तरफ बढ़ते हैं, सचमुत नदी का सवंदर अद्वूत होता है, अनुपम होता है, तो इ तो यहाँ निबंद में आपके लिए आपके वर्षप ग्रुप में अवसे भेज़ दूँगा, अच्छी तरह से थैयारी कीजिएगा, एक बार पुनहां, सामने परिभासा में में नदी तटकी बात करूँ, नदी तटका कुदरती सुंदर अद्बूत होता है, नदी का कि पूल, हरियाली, रेट, पानी न जाने कितनी खुशिया, हमें देखने को मिलती है, छोटे बच्चे तो नदी तटकार आकर बहुत खुश हो जाते हैं, नदी के सुंदर्य में चार चान लग जाते हैं, लोग नदी में के बढ़ते जरस्तर को देखने के लिए और नदी के स पूरानिक मंदिर तदा, सिद्ध पूरुशंत महात्माओं के आश्रम देखने को मिलते हैं, नदी तटकार पर फूलों के खेत, आज पास के वातावरन को सुगंधी मही बना देते हैं, जिससे वहां रुकने में बड़ी मजा आती है, जितना भी समय वहां गुजारों, आन लाज की बात वाला पेरिग्राफ, नदी तटकार बच्चों को बहुत मजा आती है, जब बच्चे अपने परिवार के साथ नदी तटकार आते हैं, तो उनकी खुश्याही देखने को मिलती है, वे नदी के किनारे में आकर के नदी की ठंडी ठंडी रेत में खेलते हैं, अच्चे नदी तटक पर नदी में नहाते हुए लोगों को देखते हैं, और आनन्द का वणन करते हैं, आनन्द और उस्सा उनका बढ़ जाता है, सच्च नदी का सुंदर ये बहुत अधूत होता है, अनुपम होता है, मुझे नदी का तट बहुत ही अच्छा लगता है, विध्याति मुझे विश्वास है, मैंने अच्छी तरह से दो बाद नदी तट व्यास्ति आपको समझा दिया है, और मुझे विश्वास है कि यह समझ आपके बहुत काम में आएगी वीडियो अच्छी तरह से देखिएगा, जैस्वामी नारायन गुरुकुल के प्यारे प